नमस्कार, सास बहू फॅमिली गुरु में आपके लिए बहुत कुछ खास है। कल लाभ पंचमी का खास दिन है। कल आपका सौभाग्य खुल सकता है। आज मैं आपको तीन बड़ी जानकारियां देने वाली हूँ। आज आपको लाभ पंचमी पर कल कितने बजे पूजा करनी है, कैसे पूजा करनी है, सब कुछ बताऊंगी ताकि कल कोई गलती ना हो। आज उस मंगलकारी स्वास्तिक की बात करेंगे जो घर पर लगाते ही महालक्ष्मी प्रसन्न हो जाती हैं और कल लाभ पंचमी के दिन आपके घर ज़रूर आएंगी माँ। और आज आपको सौभाग्य का घर कैसा होता है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगी। छठ भी आरंभ हो रहा है, छठ से जुड़ी हर ज़रूरी बात आपको बताऊंगी। छठ पर हमारा शो देखते रहिएगा। आइए सबसे पहले आपको आज का पहला महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। सवाल ये है कि शादी का योग नहीं बन रहा। रात में तांबे के बर्तन में पानी भरकर विष्णु भगवान की मूर्ति या तस्वीर के सामने रखें। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में अर्ली मॉर्निंग इस बर्तन को लेकर खुले आसमान के नीचे खड़े हो जाएं। इसके बाद आपको वहां पर खड़े होकर इस जल से अपनी मांग भरें और वापस बर्तन को भगवान के सामने रख दें। ध्यान रहे कि इस बीच कहीं कोई टोके ना, ना कोई कुछ बोले। एक महीना ऐसा करें, शादी के विवाह के योग मजबूत हो जाएंगे। कल लाभ पंचमी है। दिवाली के बाद लाभ पंचमी वो दिन है जिस दिन दीपावली उत्सव समाप्त होता है। लाभ पंचमी क्या है, इसे कैसे मनाया जाता है और सौभाग्य लाभ पंचमी से आपको कैसे सौभाग्य और लाभ मिलेगा, आइए ये सब जानते हैं। जैसे कि नाम से ही जाहिर हो रहा है, सौभाग्य यानी कि गुड लक और लाभ यानी कि बेनिफिट। मतलब इस दिन माँ लक्ष्मी की पूजा से गुड लक और बेनिफिट दोनों की प्राप्ति होती है। इस दिन कई व्यापारी और बिजनेसमैन अपनी बिजनेस एक्टिविटी को स्टार्ट करते हैं क्योंकि ये बहुत शुभ माना जाता है। इस दिन व्यापारी अपना नया बैंक खाता तैयार करते हैं और इसके बाईं तरफ शुभ और दाईं तरफ लाभ लिखते हैं और इसके बीच में स्वास्तिक बनाते हैं। कल लाभ पंचमी पर आपको कैसे पूजा करनी है, किस मुहूर्त पर पूजा करनी है, आइए वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देती हूँ। कल लाभ पंचमी की पूजा सुबह छः बजकर पैंतालीस मिनट से शुरू होकर दस बजकर अट्ठारह मिनट तक है, यानी कि कुल मिलाकर तीन घंटे और तैंतीस मिनट तक की पूजा आप कर सकते हैं। आप ज़रूर कर लीजिएगा। अब वो तरीका भी जान लीजिए जिससे आपको पूजा करनी है। लाभ पंचमी का महत्व क्या है? लाभ पंचमी पर आपको कथा और उपवास करना चाहिए। इसका शुभ अवसर पर विशेष मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। भगवान श्री गणेश जी का आवाहन करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। लाभ पंचमी के व्रत पर के प्रभाव से ऑफिस, नौकरी, बिजनेस में हर जगह पर समृद्धि आती है। लाभ पंचमी के दिन भगवान श्री गणेश के साथ भगवान शिव जी को भी याद करना फलदायी होता है।
लाभ पंचमी पर मंदिरों में विशेष पूजा अर्चना की जाती है। भगवान गणेश जी के मंदिरों में विशेष धार्मिक अनुष्ठान पूरे किए जाते हैं। देश के सभी हिस्सों में लाभ पंचमी का पर्व बहुत ही उल्लास के साथ धूमधाम से मनाया जाता है। इस मौके पर गणेश जी के मंदिरों की झांकी निकलती है। मंदिरों में भजन संध्या का आयोजन किया जाता है। लाभ पंचमी का व्रत सभी की इच्छाओं को पूर्ण करता है। देव लाभ पंचमी व्रत कथा यानी कि कल सुबह आपको जल्दी उठने के बाद फ्रेश हो जाना है। फिर भगवान सूर्य देव को जल अभिषेक करें। इसके बाद हाथ में फूल अक्षत लेकर व्रत की संकल्पना करें। फिर भगवान शिव जी, गणेश जी की मूर्ति स्थापित करें। यहाँ मंदिर में है तो पूजा आरंभ करें। एक कलश स्थापित कर उसमें द्रव्य अक्षत डालकर उस पर आम के पत्तों को अर्पित करें। इस कलश को लाल वस्त्र से ढक दें। भगवान शिव जी को भस्म, बेलपत्र, धतूरा, सफेद अंगोछा अर्पित कर पूजा करें। भगवान गणेश की पूजा फल, फूल, चंदन, अक्षत, दूर्वा से करें। भगवान शिव को दूध से बनी मिठाई और गणेश जी को मोदक का भोग लगाएं। फिर धूप दीप से आरती करें, पर भगवान से सुख, शांति और समृद्धि की कामना करें। आपका कल्याण जरूर होगा। कल घर में स्वास्तिक का निशान आपको जरूर जरूर बनाना है। तो चलिए आपको स्वास्तिक के बारे में बताती हूँ। ये स्वास्तिक आपके कई संकटों का समाधान कर सकता है। सबसे पहले आपको ये बताती हूँ कि स्वास्तिक के नाम का मतलब क्या है। स्वास्तिक का अर्थ है, स्वास्तिक में सु, अस्त और का का मिलकर स्वास्तिक बनता है। सु का मतलब होता है अच्छा, अस का मतलब होता है सत्ता, पावर, या फिर हम बोल सकते हैं अस्तित्व, एग्जिस्टेंस, और का का मतलब होता है करने वाला, करता। इस तरह स्वास्तिक शब्द का जो अर्थ बनता है वो है अच्छा या मंगल करने वाला। स्वास्तिक के अंदर चारों खाली जगहों पर बिंदु लगाया जाता है। इसे दिमाग को केंद्रित रखना सिखाते हैं। क्या आपको पता है कि स्वास्तिक बनाते समय रंगों का भी खास ख्याल रखना चाहिए? जी हाँ, आपको अपनी समस्या के हिसाब से ही स्वास्तिक का कलर तय करना चाहिए। अब आप ये समस्या सुन लीजिए और फिर समस्या के हिसाब से स्वास्तिक के कलर को तय करिए। लाल स्वास्तिक आपको बनाना है अगर वो समस्याएं हैं जो मैंने आपको बताने जा रही हूँ। ये रंग शक्ति, साहस और आत्मविश्वास बढ़ाता है। ये कलर प्यार का प्रतीक माना जाता है। नींद ना आना, कमजोरी, ब्लड रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक करता है। पीला स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। ये रंग विवेक और आत्मसम्मान का प्रतीक है। मानसिक उत्तेजना के साथ ये नर्व की पावर को बढ़ाता है। पेट और स्किन के साथ मांसपेशियों को भी ताकत देता है। पेट खराब होने और खाज खुजली में ये रंग बहुत फायदेमंद है। नारंगी स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। ये रंग उत्साह और सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाता है। फेफड़ों और ब्रीदिंग प्रोसेस को ठीक रखता है। अस्थमा और ब्रोंकाइटिस, किडनी इन्फेक्शन में भी फायदेमंद है। हरा स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हों। ये नेचर का कलर है जो हमारी आंखों को सुकून पहुंचाता है। दिल को हेल्दी रखने के साथ साथ हार्मोन के बैलेंस को भी ठीक करता है।
स्किन डिजीज और हाई ब्लड प्रेशर में फायदेमंद है। नीला स्वास्तिक आपको तब बनाना है जब ये परेशानियां हो। ये कलर एंटीसेप्टिक का रोल प्ले करता है। ठंडा होने की वजह से हाई ब्लड प्रेशर को कम रखने में मददगार है। सिर दर्द, सूजन, सर्दी और खांसी से बचाता है। एक बात का ध्यान रखिए, बीमारी है तो प्लीज़ डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए, इलाज कराएं, साथ में आप स्वास्तिक वाले उपाय कर सकते हैं। लाभ पंचमी का मतलब है आपका हर दुर्भाग्य सौभाग्य में बदले। तो चलिए आपको कुछ खास टिप्स देती हूँ, कुछ उपाय बताती हूँ जिससे लाभ पंचमी पर हर दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाएगा। एक रोटी लें, इस रोटी के ऊपर अपने आप आप 31 बार अपने ऊपर से उसार लें। हर बार वारते समय आप इस मंत्र का उच्चारण भी करें। मंत्र है ओम दुर्भाग्य नाशिनी दो दुर्गाय नमः। बाद में रोटी किसी भी डॉग के आगे, एनिमल के आगे डाल दें। इससे आप देखेंगे किस्मत के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे। अब आपको कुछ वास्तु टिप्स भी दे देती हूँ जिससे आपको लाभ पंचमी का पूरा लाभ मिलेगा। कई बार मुझसे दर्शक पूछते हैं कि कहाँ घर पर क्या करें कि सौभाग्य घर आए, तो आपको ऐसे घरों के बारे में बताती हूँ जहाँ दुर्भाग्य होता है, उनसे दूर रहेंगे तो सौभाग्य आपके पास रहेगा। उजाड़ पड़े हुए मकान या फैक्ट्री के आसपास की ज़मीन नहीं लेनी चाहिए। अगर आप नई ज़मीन या मकान लेने जा रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि जिस स्थान पर सालों से कोई नहीं रहा हो, ऐसी जगह पर नेगेटिव एनर्जी होती है। जिस मकान पर कुछ महीनों के बीच में मौत होती हो, उस जगह को लेने से बचना चाहिए। उजाड़ पड़े मकान या फैक्ट्री नेगेटिव एनर्जी से भर चुके होते हैं, इसके आसपास ज़मीन नहीं लेनी चाहिए। जिस मकान में किसी ने सुसाइड किया हो उसे भी लेने से बचना चाहिए। जिस मकान में माँ बाप को बच्चों ने तकलीफ पहुंचाई हो, उस मकान को भी लेने से बचना चाहिए। ऐसे मकान माँ बाप द्वारा शापित किए होते हैं। प्राचीन मंदिर मठ की खाली पड़ी ज़मीन को लेने से भी बचना चाहिए। जिस भवन में बिजली गिरी हो, ऐसे मकान पर कुदरत भी नाराज़ रहती है, इसलिए ऐसी मकान आपका भला नहीं कर सकती है। ऐसे मकानों को नहीं लेंगे तो लाभ आपके हाथ में ही होगा। अब तो आप जान ही चुके होंगे कि आपको किस रंग के स्वास्तिक को बनाना है, लेकिन अब मैं आपको स्वास्तिक से जुड़े कुछ अचूक उपाय बताने जा रही हूँ। बहुत आसान उपाय हैं, नोट कर लीजिए, काम आएंगे। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए घर के बाहर रंगोली के साथ कुमकुम, सिंदूर या रंगोली से बनाया गया स्वास्तिक मंगलकारी होता है। इसे बनाने से देवी और देवता घर में प्रवेश करते हैं। गुड़ का उपाय, व्यापार नहीं बढ़ रहा है तो 7 गुरुवार तक उत्तर पूर्वी कोने को गंगा जल से धोकर वहां हल्दी से स्वास्तिक बनाएं, उसकी पूजा करें, उसके बाद गुड़ का भोग लगाएं। देवता की मूर्ति रखें, स्वास्तिक बनाकर उसके ऊपर जिस भी देवता की मूर्ति रखी जाती है वो तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं। यदि आप अपने इष्ट देव की पूजा करते हैं तो उसे उस स्थान पर स्वास्तिक पर जरूर स्थापित करें। दीपक जलाकर रखें देवस्थान पर स्वास्तिक। जी हाँ, स्वास्तिक बनाकर उसके ऊपर 5 धान्य या दीपक जलाकर रखने से कुछ ही समय में मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं।
एक काम और कर सकते हैं, मंदिर में मनोकामना सिद्धि हेतु गोबर और कुमकुम से उल्टा स्वास्तिक बनाया जाता है। जी हाँ, फिर जब मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं तो वहीं जाकर सीधा स्वास्तिक बनाया जाता है। नींद ना आए तो रात को नींद ना आए इसके समय, इस समय पर सोने से पहले घर के देव स्थान पर इंडेक्स फिंगर से स्वास्तिक बनाएं। इससे बुरे सपने आने और अनिद्रा की समस्या दूर हो जाती है। पितरों की कृपा पाने के लिए क्या करें? गोबर से स्वास्तिक बनाएं। इससे घर में शुभता, शांति, समृद्धि आती है। पितरों की कृपा भी प्राप्त होती है। सुपारी पर कलावा दरवाजे की दहलीज के दोनों ओर आपको स्वास्तिक बनाकर पूजा करनी है। स्वास्तिक के ऊपर चावल की एक ढेरी बनाएं और एक सुपारी पर कलावा बांधकर उस ढेरी के ऊपर रख दें। इस उपाय से धन लाभ होगा। आप क्या करें, ईशान यानी कि नॉर्थ ईस्ट कोने में दीवार पर हल्दी का स्वास्तिक बनाने पर घर में सुख और शांति बनी रहती है। अब आपको आज का दूसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। शादी की बात आगे ही नहीं बढ़ रही तो देखिए, लड़का लड़की अगर एक दूसरे को पसंद कर चुके हैं, फैमिलीज की भी रजामंदी है, लेकिन फिर भी शादी की बात आगे नहीं बढ़ रही, तो आप शिव पार्वती, सीताराम या राधा कृष्ण की पूजा करें। पूजा के बाद उनके पैर छूकर मांग पर लगाएं। जल्दी ही शादी की बात आगे बढ़ेगी। छठ आरंभ हो रहे हैं। छठ पर आपको क्या करना है ज़्यादातर जानकारी तो मैं आपको दे चुकी हूँ, लेकिन कुछ उपाय बाकी रह गए थे, वो जान लीजिए। तेज बुद्धि, पढ़ाई और करियर में सफलता के लिए पीले में नीले और हरे रंग को मिलाकर सूर्यदेव को अर्घ दें। पितरों की कृपा और आशीर्वाद के लिए पानी में तिल और अक्षत मिलाकर सूर्य नारायण को चढ़ाएं। सेहत की चाहत, अच्छी सेहत की चाहत है तो पानी में रौली और लाल फूल डालकर सूर्यदेव को अर्पित करें। अपने काम बनाने के लिए पानी में लाल चंदन डालकर सूर्य को अर्घ दें। शादी में अड़चन आ रही हो या शादीशुदा जिंदगी में तकरार हो तो पानी में हल्दी डालकर सूर्य को अर्घ दें। साफ सुथरा पानी चढ़ाने से आपकी मनोकामना पूरी होती है। छठ पर व्रत रखने से छठी मैया का वरदान मिलता है, लेकिन अगर किसी वजह से कोई व्रत नहीं रख पा रहा है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको वो तरीका बता रही हूँ जिससे आपका कल्याण ज़रूर होगा। आपको क्या करना है अब ये जानते हैं। जो लोग छठ का व्रत नहीं रख सकते हैं वो क्या करें? आप चार दिन तक सूर्य की पूजा करें। सूर्य को तांबे के लोटे से गुड़ डालकर जल से अर्घ दें। सूर्य को धूप दीपक दिखाएं। सूर्य को फल, मिठाई, नारियल, लाल सिंदूर चढ़ाएं। छठ पर्व के दौरान चारों दिनों पूरी सफाई बरतें। किसी छठ व्रत वाले की सेवा और सहायता करें। गुड़ और आटे की विशेष मिठाई ठेकुआ जरूर बनाएं। ठेकुआ को गरीबों और बच्चों में बांटें। छठ के दोनों ही अर्घ जरूर दें और सूर्यदेव से कृपा की प्रार्थना करें। छठ का व्रत रखने वाले लोगों को आप उनके पैर छूकर आशीर्वाद जरूर लें। अगर हर साल करते हैं लेकिन सिर्फ इस साल की वजह से नहीं कर पा रहे हैं, कोई ऐसी दिक्कत आ गई है, तो क्या करना है ये जानिए। आप किसी दूसरे से भी अपना प्रसाद चढ़वा सकते हैं। यहाँ तक कि आस पड़ोस में भी अगर कोई आपसे प्रसाद, आप उससे अपना प्रसाद दे सकते हैं।
अपने बदले छठी मैया को अपनी तरफ से छठी मैया को प्रसाद चढ़वा दें। चलिए शो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं क्या है आज का तीसरा महा उपाय। सवाल ये है कि आप कारोबार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, बिजनेस मतलब रिस्क, और अगर रिस्क सोच समझकर नहीं लिया गए तो नुकसान होता है, मुनाफा नहीं। अब आप अगर बिजनेस आगे बढ़ाने की सोच रहे हैं तो फैक्ट्री या दुकान के दरवाज़ों के दोनों तरफ बाहर की ओर थोड़ा-थोड़ा गेहूं का आटा रख दें। याद रहे, ऐसा करते हुए आपको कहीं कोई देखे नहीं। इस आटे को जैसे-जैसे चींटियां खाएंगी वैसे-वैसे आपका बिजनेस बढ़ता चला जाएगा। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, सूर्यदेव की उपासना पर एक और बहुत खास फायदा होता है, वो ये कि आपके दुश्मनों का अंत होता है, आपकी पावर बढ़ती है। इसलिए इन चार दिन अब से लेकर छठ पूजा तक आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें या सूर्य के किसी भी मंत्र का जाप जरूर करें, पर सूर्यदेव की रोशनी में उनके सामने खड़े होकर करें। इससे आपकी नेगेटिविटी, आपके दुश्मन, आपके अंदर और बाहर दोनों दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपके लिए एक खास ब्यूटी टिप, छठ पर कैसे तैयार होना है, आइए देखते हैं।
अगर आपकी स्किन ऐसी लग रही है आपको कि जिस पर रिंकल्स आने शुरू हो गए हैं, पिगमेंटेशन आ रही है, फ्रेकल्स आ रहे हैं और स्किन में उतना ग्लो नहीं रहा जैसा कि हुआ करता था एक टाइम पर, तो आज आप मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा पैक जो आप घर पे ही बना सकते हैं। और अगर आपकी स्किन पे पिंपल्स हैं या एक्ने आते हैं तो ये पैक आपके लिए नहीं है। अगर आपकी स्किन के ऊपर, अ, ड्राइनेस है, डलनेस है, रिंकल्स है, सैगिंग स्किन है, कहते हैं ना जो लटक जाती है, ढीली होनी शुरू हो जाती है, ऐसी स्किन के लिए ये परफेक्ट पैक है और जो कि हम बनाने वाले हैं दूध के साथ। आपको इसके लिए चाहिए रहेगा दूध, because आज हम दूध के गुणवत्ता के बारे में बात कर रहे हैं। और दूध के साथ आपको चाहिए रहेगा एक पका हुआ केला। पका हुआ मतलब कि कच्चा नहीं होना चाहिए, राइप बनाना इज़ रिक्वायर्ड. और इसके अलावा चाहिए रहेगा आपको शहद। शहद अगर, अ, नेचुरल मिले तो बेस्ट है, अगर सपोज़ आप छत्ते वाला शहद ले पाएँ, नहीं तो मार्केट में अवेलेबल जो भी शहद है आपको उसी से काम चलाना पड़ेगा। तो इन चीज़ों को मिक्स करके जो हम पैक बनाने वाले हैं फेस के लिए, this is called tightening pack, जिसमें आप कच्चा दूध यूज़ करेंगे, पका हुआ बनाना यूज़ करेंगे एंड शहद यूज़ करेंगे। तो इन तीनों के साथ जब आप पैक बनाते हैं और फेस पे लगाते हैं, उस समय बिल्कुल फेस के ऊपर कोई मूवमेंट नहीं देनी, बिल्कुल नहीं बोलना। तो अगर आपकी स्किन पे बिल्कुल भी ऐसा लगता है कि का बिल्कुल कहते हैं ना कांतिमय त्वचा नहीं है आपकी, या ग्लोइंग नहीं है, या फेस के ऊपर बहुत डलनेस है, डार्कनेस है, रिंकल्स आ गए हैं, लटकी हुई त्वचा है, तो ऐसी त्वचा के लिए जो पैक है जिसके अंदर हमने यूज़ किया है कच्चा दूध, हमने यूज़ किया हुआ है राइप बनाना, राइप मतलब पका हुआ गला हुआ केला, और साथ में यूज़ किया हमने इसके अंदर शहद। इन तीनों को जब आप मिक्स करके अपने फेस पे लगाते हैं तो जो फेस के लिए टाइटनिंग और ग्लो का इफेक्ट आता है, आई बेट कोई भी पैक इसको बीट नहीं कर सकता। तो आज हमने बात करी कि दूध सिर्फ पीने के लिए ही नहीं, आपकी स्किन पे लगाने के लिए भी कितना लाभदायक है। तो keep using milk and keep looking glowing this season.
शो में अब मैं आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताने जा रही हूँ। बिजनेस में अड़चने हैं, अगर आपके बिजनेस में आए दिन अड़चने या बाधाएं आती रहती हैं तो आप 12 गोमती चक्र लेकर लाल रंग के कपड़े में बांधकर दुकान या अपने ऑफिस के बाहर मेन गेट पर लटका दें। इससे कस्टमर्स की संख्या, नंबर बढ़ने लगेगा, बिजनेस में आने वाली प्रॉब्लम्स दूर होंगी। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, आपके कल को अच्छा करते हैं। क्या करें आप अपनी राशि के हिसाब से मुझसे जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि के लोग, आप लोग सूर्य को जल जरूर चढ़ाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। वृषभ राशि के लोग, शाम को घर में दिया जलाइए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 73%। मिथुन राशि के लोग, गरीबों को कपड़े दान करें। लक साथ दे रहा है आपका 70%। कर्क राशि के लोग, कबूतरों को दाना डालिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। सिंह राशि के लोग, भाई की सेवा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 62%। कन्या राशि के लोग, माँ से आशीर्वाद लीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%। तुला राशि के लोग, गाय को रोटी खिलाइए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 78%। वृश्चिक राशि के लोग, ज़रूरतमंद लोगों की सेवा करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 75%। धनु राशि के लोग, पीपल के पेड़ पर पानी दीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 67%। मकर राशि के लोग, मीठे भोजन का दान करें कल। लक साथ दे रहा है आपका 69%। कुंभ राशि के लोग, श्री सूक्त का पाठ आप कल ज़रूर करें। लक साथ दे रहा है आपका 70%। और मीन राशि के लोग, पीपल के पेड़ पर कल धागा लपेटें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%। फेसबुक पर आशी गुप्ता ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। आशी लव मैरिज करना चाहती हैं पर उनके घर वाले रेडी हुए, जिससे वो परेशान है, रेडी नहीं हो रहे हैं। उपाय जानना चाहती हैं। घर वालों को कन्विंस करेंगी, बातचीत करेंगे तो ज़रूर बात बनेगा। एक काम और करिए, पीले कपड़े में अपनी और उनकी फ़ोटो रखकर गांठ बांधकर लक्ष्मी नारायण मंदिर के पीछे छोड़ आएँ और फिर आधे घंटे बाद उठाकर अपने घर में नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में रख लें। कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकलेगा। शो के एंड में मैं आपको बताती हूँ आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय। सवाल यह है कि क्या दुकान में बरकत नहीं है? दुकान की तिजोरी के पास महालक्ष्मी और गणेश जी की तस्वीर लगाएं। दुकान खोलकर साफ सफाई करने के बाद गणेश जी की पूजा करें, फिर लक्ष्मी जी की पूजा करके गद्दी पे बैठें। ऐसा करने से हमेशा बरकत बनी रहेगी।